हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Pintucks और Lace के साथ palazzo Pant का एकदम नया डिज़ाइन बनाएंगे जो आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज के इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो ये मेरी palazzo Pant है और ये इसकी मोहरी वाली साइड है। सबसे पहले ना हमें इसे नीचे से फोल्ड करना है, जितना भी हमारे पास फोल्डिंग का मार्जिन है। तो हमारा इसमें ना डेढ़ इंच का फोल्डिंग का मार्जिन है, उसके लिए हम आधा इंच पहले इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और एक इंच बाद में इसे ऐसे फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे हमने ऐसे किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने अपनी पैंट को ना नीचे से फोल्ड कर लिया है। अब हमें इसमें Pintucks डालनी है। तो Pintucks डालने के लिए ना हम मोरी वाली साइड से ना इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, जितना हमने फोल्ड किया ना उससे आधा इंच ऊपर, और यहाँ पे किनारे की Pintucks ऐसे लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक Pintucks हमने ऐसे लगा ली है और ये कुछ ऐसे आ जाएगी। अब हमने आधे इंच का गैप लेना है और फिर से पैंट को ना वैसे ही फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी किनारे की Pintucks लगा लेनी है। तो ऐसे ही हमें आधे आधे इंच के गैप पे ना टोटल चार Pintucks इसमें लगा लेनी है। तो ऐसे हमने इसमें चार Pintucks लगा ली हैं, ये देखिए। अब हमें इस पे ना Lace वाला पैटर्न स्टिच करना है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो Lace वाला पैटर्न रेडी करने के लिए मैंने अपनी सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक फैब्रिक कट किया है। ये लगभग चार इंच चौड़ा रखा है मैंने, ये देखिए, और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमारी palazzo Pant की मोहरी है। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हम इसके ना दोनों साइड पे ना Lace स्टिच करनी है, तो मैं इस पर ये वाली Lace स्टिच कर रही हूँ। तो ऐसे ये वाले फैब्रिक को हम सीधा करके रखेंगे और Lace को इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे और यहाँ पे Lace की इस किनारी को दबाते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे हमने एक साइड पे ना Lace को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने ना दूसरी साइड पे भी ऐसे ही Lace को स्टिच कर लेना है। तो ये देखिए दोनों साइड पे ना हमने Lace को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमें ना Lace को ऐसे बाहर की तरफ निकालते हुए ना दोनों साइड से इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। यहाँ पे अभी हमें कोई भी सिलाई नहीं लगानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब हमें ना इसके बिल्कुल सेंटर में भी एक Lace स्टिच करनी है। तो मैं इसके सेंटर में ना ये डबल किनारी वाली Lace स्टिच कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी Lace इस पर स्टिच कर सकते हो। बिल्कुल इसके सेंटर में ऐसे रखेंगे और Lace की ना पहले इस किनारी को और बाद में इस किनारी को दबाते हुए हमने सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है।
तो ऐसे हमने इस Lace को भी इसके बीच में स्टिच कर लिया है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये पैटर्न। तो अब हम इस पैटर्न को ना अपनी palazzo Pant के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो जहाँ पे हमने Pintucks डाली थी ना, वहाँ से एक इंच ऊपर रखेंगे अपने इस पैटर्न को ऐसे। पहले हम इधर किनारे की सिलाई लगाएंगे और उसके बाद ऊपर की तरफ। तो ऐसे हमने इस पैटर्न को ना अपनी palazzo Pant के ऊपर रख के स्टिच कर लिया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये palazzo Pant का डिज़ाइन। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो इसे फिटिंग की सिलाई भी लग चुकी है और देखिए कितना खूबसूरत और यूनिक हमारा ये palazzo Pant का डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। ये एकदम नया डिज़ाइन है। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा एक खूबसूरत palazzo Pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo Pant पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन और, और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.